बहुत समय पहले की बात है, एक जंगल में टुनटुनी चिड़िया एक कालू नाम का कौवा रहा करता था। वो दोनों आपस में बहुत अच्छे दोस्त थे, उनकी दोस्ती बहुत ही अच्छी थी।
हमें बहुत दिन हो गए हैं कुछ खाया नहीं है और इस बारिश से तो हम वैसे ही परेशान हैं। जब से बारिश नहीं हुई तब से जंगल में कुछ खाने को नहीं मिल रहा है। अब हम करें तो करें क्या?
ऐसा करते हैं कि चलो खाना ढूँढने चलते हैं। तुम उस तरफ़ चले जाओ और मैं दूसरी तरफ़ चली जाती हूँ।
उसके बाद टुनटुनी चिड़िया दूसरी तरफ़ चली जाती है और कालू कौवा दूसरी तरफ़। इधर तो कालू कौवे को कुछ खाने के लिए मिल ही नहीं रहा था।
लगता है आज का भी दिन खराब ही है। इतने दिन से तो वैसे ही खाना नहीं खाया और आज भी खाने के लिए जंगल में कुछ नहीं मिला। मेरी तो समझ नहीं आ रहा करूं तो करूं क्या। शायद ऐसा हो सकता है कि टुनटुनी चिड़िया को वहाँ कुछ न कुछ जरूर मिल गया होगा।
वहीं दूसरी तरफ़ खाने के लिए इधर टुनटुनी चिड़िया एक गुफा के बाहर बैठी थी।
आज तो कुछ मिला ही नहीं खाने के लिए, लेकिन ये गुफा कैसी है? इस गुफा के पास तो मैं पहली बार आई हूँ। ये गुफा तो मैंने पहली बार देखी है। अच्छा चलो इसके अंदर चलकर देखती हूँ, क्या पता इसके अंदर कुछ खाने के लिए मिल जाए। फिर कालू कौवे को भी मैं इसी गुफा में बुला लूँगी और दोनों दोस्त मिलकर खाएँगे।
उसके बाद टुनटुनी चिड़िया गुफा के अंदर आती है।
अरे वाह, इतना सारा खाना! मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि इस गुफा में इतना सारा खाना मिल सकता है। लेकिन चलो जो भी हो अच्छा ही हुआ। इतने सारे फल तो बहुत दिनों के लिए काफी है। अब हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
फिर टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे का इंतजार करने लगती है। तभी कालू कौवा वहाँ आता है।
अरे कालू आ गए तुम, मैं तो तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। देखो कितने सारे फल रखे हुए हैं यहाँ पर, और ये फल तो हमें बहुत दिन के लिए काफी है। अब हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। चलो जल्दी से अपने घर लेकर चलते हैं और दोनों दोस्त मिल बांट कर खाएंगे इन सारे फलों को।
लेकिन बेचारी टुनटुनी चिड़िया को क्या पता था कि कालू कौवा बहुत ज्यादा शातिर है। कालू कौवे के मन में लालच आ जाता है।
देखो टुनटुनी चिड़िया, ये सारे अमरूदों पर मेरा ही हक है, क्योंकि तुमको पता नहीं है ये सारे अमरूद मेरे मामा जी के हैं। मेरे मामा जी अमरूदों की खेती करते हैं और वह खेती करके यहीं पर अपने बहुत सारे अमरूदों को रख देते हैं। इसलिए तुम यहाँ से चली जाओ, मैं तुम्हें इसमें से एक भी अमरूद नहीं दूंगा, अकेला ही इन सारे अमरूदों को खाऊंगा, समझ गई?
इतनी बात सुनकर टुनटुनी चिड़िया वहाँ से आ जाती है और आने के बाद कालू कौवा बहुत ज्यादा खुश होता है और उन फलों को खाने लगता है।
अरे वाह, इतने सारे अमरूद! ये अमरूद तो मुझे अमीर बना देंगे। अब मेरे पास किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी। अब मैं इन सारे अमरूदों को सेठ को बेच दूंगा और बेचकर बहुत ही अच्छे पैसे आएंगे। पूरे जंगल में सबसे अमीर पक्षी हो जाऊंगा मैं, और एक बहुत ही सुंदर सा घर भी खरीदूंगा। ऐसा घर खरीदूंगा कि किसी पक्षी का भी नहीं होगा।
और दूसरी तरफ बेचारी टुनटुनी चिड़िया भूखी एक सूखी पेड़ पर बैठी हुई थी। उसके साथ बहुत ही बुरा हुआ था। उसके दोस्त कालू ने उसे धोखा दिया था। इधर कालू कौवे ने एक बहुत ही सुंदर घर खरीद लिया था उन अमरूदों को बेचकर जो उसे पैसे मिले थे।
अरे वाह भाई, बहुत ही अच्छा लग रहा है इस नए घर में बैठकर। सभी पक्षी से बहुत ही सुंदर घर है मेरा। अब तो सारे पक्षी मेरे घर को देखने आएंगे और देख देख कर जलेंगे। लेकिन मैं भी तो ऐसा हूँ कि जो ज्यादा जलेगा उसको और ज्यादा जलाऊंगा।
इधर टुनटुनी चिड़िया कालू के बारे में ही सोच रही थी।
इतना सुंदर घर कैसे खरीद लिया? मुझे तो जरूर दाल में कुछ काला लग रहा है। ये तो एकदम से ही बहुत ज्यादा अमीर हो गया। जरूर इस बात का पता निकालना पड़ेगा मुझे।
लेकिन तभी एक हरिया तोता उसके पास आकर कहता है,
अरे ओ टुनटुनी चिड़िया, क्या तुमने मेरे फल चुराए हैं? मेरे फल मैंने एक गुफा में रख दिए थे, लेकिन तब मैंने आकर देखा तो उसमें एक भी फल मुझे नहीं मिला। मैं किसी काम से बाहर क्या चला गया कि मेरे सारे फल चोरी हो गए। अगर तुम्हें पता है तो बता दो।
ये क्या कह रहे हो आप? क्या वो फल सब आपके ही थे? हाँ, मुझे पता है कि वो सारे फल कहाँ हैं। मेरा जो दोस्त था कालू, उसने उन सारे फलों को बेच दिया है और मुझे कह रहा था कि ये तो मेरे मामा के फल हैं। अगर मुझे पता होता कि ये आपके फल हैं तो मैं उसे उन फलों को नहीं बेचने देती काका।
ये बात है, दुष्ट कालू कौवे ने मेरे सारे फलों को बेच दिया। अब मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। उसने ये बहुत ही गलत काम किया है। अगर उसे खाने के लिए चाहिए थे तो मुझसे मांग लेता या मेरे आने का इंतजार करता।
उसके बाद हरिया तोता कालू के पास जाता है।
अरे ओ कालू, तूने मेरे साथ ऐसा क्यों किया है? तूने मेरे सारे फलों को बेच दिया। मैं किसी काम से दूसरे शहर गया था और तूने सोचा कि मैं इन सभी फलों को बेचकर अमीर हो जाऊंगा।
क्या कहा आपने हरिया काका? वो सारे फल आपके थे? मुझे पता नहीं था काका। अगर मुझे पता होता तो मैं ऐसा कभी नहीं करता। आप मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है और मैं आपका एक एक रुपया चुका दूंगा। बस आप मुझे कुछ दिनों की मोहलत दे दीजिए।
मैं यहाँ तेरी बकवास सुनने नहीं आया हूँ। तू चुपचाप यहाँ से चला जा, वरना बहुत बुरा हो जाएगा। मैं और दूसरे पक्षियों को बुला लूंगा, फिर देख लेना तेरे साथ क्या होगा। अब तू चुपचाप यहाँ से निकल जा।
हरिया तोता की इतनी बात सुनकर कालू कौवा उस घर से चला जाता है और अब कालू कौवे के पास ना तो खाने के लिए कुछ था और ना ही उसकी दोस्त उसके पास थी और ना ही उसका घर उसके पास था। उसने सभी चीजें गवा दी थी। वहीं दूसरी तरफ हरिया तोता टुनटुनी चिड़िया को कुछ फल और अमरूद के बीज देता है, जिससे वो अमरूद की खेती करती है और कुछ ही दिनों में उसकी अमरूद की खेती बहुत अच्छी हो जाती है।
हे ऊपर वाले, तेरा लाख लाख शुक्र है जो तूने मेरी इतनी मदद की। अब मुझे किसी भी चीज की कमी नहीं है। मेरी अमरूद की खेती भी बहुत अच्छी हुई है। अब इन अमरूदों को बाजार में बेचकर मुझे अच्छे खासे पैसे मिल जाएंगे।
इस तरह टुनटुनी चिड़िया खुशी खुशी अमरूद की खेती करती है। इसलिए कहते हैं कि लालच बहुत ही बुरी बला है, इससे बचकर रहना चाहिए। बहुत समय पहले हिमालय के जंगल में बंटी कबूतर अपनी पत्नी बबली कबूतरी के साथ रहता था। उसी जंगल में टुनटुनी चिड़िया भी अपने पति कालू कौए के साथ रहती थी। कालू कौआ आलू की खेती करता था। उसका आलू का बहुत बड़ा बगीचा था। एक दिन जब कालू कौआ अपनी आलू की फसल को बेचने के लिए बाजार जा रहा था, तभी उसका ठेला पलट गया और वो उसके नीचे आ गया, जिससे वो बुरी तरह से घायल हो गया। उसके पैर पूरी तरह से जख्मी हो गए थे और उसने अपना काम करना बंद कर दिया था। घर का और खेत का सारा बोझ अब टुनटुनी चिड़िया के ऊपर आ गया था। एक दिन,
अरे सुनहरी के पापा, क्या बात है, आप मुझे इस तरह से क्यों देख रहे हैं?
देख रहा हूँ टुनटुनी, तुम कितनी हिम्मत से काम कर रही हो। इतनी दिक्कतों का सामना करते हुए भी घर और बगीचा दोनों संभाल रही हो। पता नहीं मैंने कौन सी पिछले जन्म में ऐसी गलती की थी कि जिसकी सजा भगवान ने मुझे दे दी है। मैं लाचार बिस्तर पर पड़ा हुआ हूँ, तुम्हारी कोई मदद भी नहीं कर सकता। ऐसी जिंदगी से अच्छा था कि मैं मर ही गया होता।
दोस्तों, कल की वीडियो में आपने इतने कम लाइक क्यों किए? मुझे बहुत बुरा लगता है। दोस्तों, जब मैं आपके कहने पर कहानी बनाती हूँ और आप बहुत कम लाइक करते हो, और जब आप कम लाइक करते हो तो मुझे वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। तो प्लीज दोस्तों, अब इस वीडियो पर जाकर लाइक कर दो। आप आज ये कैसी बातें कर रहे हैं जी? मैं आपकी जीवन संगनी हूँ, आपके हर सुख दुख में आपके साथ रहूंगी। आप ज्यादा सोचना बंद कर दीजिए और भोजन कर लीजिए। मुझे आलू बेचने भी जाना है।
फिर टुनटुनी चिड़िया आलू लेकर उसे बेचने के लिए चली गई। वापसी में लौटते समय टुनटुनी चिड़िया ने एक दुकान पर चिप्स को बिकते हुए देखा।
मैं चिप्स के पैकेट कालू जी के लिए खरीद लेती हूँ। चिप्स खाकर उन्हें अच्छा लगेगा। दवा खा खाकर उनके मुंह का स्वाद बिगड़ गया है। टुन्नू भैया जी, आप मुझे केले के चिप्स के पैकेट तो देना।
ये लो बहन जी, केले के चिप्स हैं। ये पचास रुपए की एक पैकेट है। बहन जी, ये आलू के चिप्स हैं, आप इसे भी ट्राई करो, बहुत अच्छा स्वाद है। आलू के चिप्स अभी अभी मार्केट में आया है, एक बार इसे खाकर तो देखिए।
अरे भैया जी, ये आलू का चिप्स आप कैसे दे रहे हो?
बहन जी, इस एक पैकेट का दाम सौ रुपए है।
सौ रुपए? इतने से आलू के चिप्स? अच्छा ठीक है, आप मुझे आलू के चिप्स का एक पैकेट भी दे दीजिए।
टुनटुनी चिड़िया चिप्स के पैकेट खरीदकर घर आती है, तभी उसकी बेटी सुनहरी चिड़िया उससे कहती है,
माँ, आप क्या खरीद कर लाई हो इस पैकेट में?
सुनहरी बिटिया, ये केले के चिप्स हैं, मैं तेरे बाबा के लिए लेकर आई हूँ।
मम्मा, मैं भी केले के चिप्स खाऊँगी, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं केले के चिप्स।
ठीक है सुनहरी बिटिया, मैं तेरे पापा को केले के चिप्स देकर तुम्हें फिर देती हूँ। सुनहरी के पापा ये लीजिए, केले के चिप्स खाइए।
कालू कौवा केले के चिप्स खाने लगता है, तभी टुनटुनी चिड़िया उससे कहती है,
ये देखो जी, बाजार में आलू के चिप्स भी बिक रहे हैं, वो भी बहुत महँगे। इस छोटे से पैकेट का दाम सौ रुपए है। तुम इसे भी खाकर देखो, कैसा स्वाद है इसका।
ये आलू के चिप्स तो केले के चिप्स से भी स्वादिष्ट हैं, बहुत अच्छा स्वाद है इसका।
धीरे धीरे समय गुजरने लगा। घर में रखे सारे पैसे कालू के इलाज में खर्च हो रहे थे। एक दिन जब टुनटुनी चिड़िया आलू को लेकर बाजार में बेचने गई तो उसको आलू के दाम बहुत ही कम मिल रहे थे। तभी बंटी कबूतर टुनटुनी चिड़िया के पास आता है।
टुनटुनी बहन, आजकल मंडी में आलू बहुत ज्यादा आ रहे हैं, जिसके चलते इनके भाव गिर चुके हैं। मैं तो आपसे आलू एक रुपए किलो लूँगा, अगर आपको देना है तो दे दीजिए, वरना किसी और के पास चली जाओ।
अरे बंटी भैया, कल तक आलू के दाम तो बहुत ज्यादा थे, आज बस एक रुपए किलो। बंटी भैया, इतने पैसों में तो मेरी लागत भी नहीं आएगी, मैं कैसे एक रुपए किलो आपको आलू दे दूं? देखिए मेरे आलू कितने बड़े बड़े सुंदर हैं।
टुनटुनी बहन, लो रख लो अपने आलू, किसी और को जाकर बेच दो।
फिर टुनटुनी चिड़िया अपनी आलू उठाकर हरी तोता के पास जाती है।
अरे तोता भैया, मेरे पास ये उम्दा किस्म के आलू हैं, आप इसे खरीद लो।
नहीं नहीं टुनटुनी बहन, मैं आपके आलू नहीं खरीद सकता। मैं तो पहले ही बहुत सारे आलू खरीद चुका हूँ। आप अपने आलू किसी और को बेच दीजिए, मेरे पास तो अभी आलू की कोई डिमांड नहीं है। वैसे भी मैं पड़ा पड़ा अपने आलू को बेचने के लिए रो रहा हूँ, कोई खरीदने को तैयार ही नहीं है।
टुनटुनी चिड़िया वापस आलू लेकर घर आ जाती है। आज उसके आलू बिल्कुल भी नहीं बिके थे। कई दिनों से कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया को उदास देख रहा था। उसने एक दिन उससे पूछा,
क्या बात है टुनटुनी, आजकल तुम बहुत ज्यादा उदास दिखाई दे रही हो। पहले जैसी खुशी तुम्हारे चेहरे पर नहीं दिखाई दे रही है। कोई समस्या है तो मुझे बताओ।
नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं, काम की वजह से थोड़ी ज्यादा थकान दिखाई दे रही है मेरे चेहरे पर, और कोई बात नहीं।
नहीं टुनटुनी, कोई तो बात जरूर है, तुम मुझे बताओ, तुम्हें मेरी कसम है।
ये आपने क्या किया? आपने मुझे अपनी कसम क्यों दी? अब तो मुझे आपको सारी बात बतानी ही पड़ेगी।
फिर टुनटुनी ने आलू के ना बिकने की बात कालू कौवे को बताती है। कालू कौवा तुरंत टुनटुनी से कहता है,
बस इतनी सी बात, तुम्हें ये बात मुझे पहले ही बतानी चाहिए थी। तुम्हें याद है जब एक दिन तुम आलू के चिप्स खरीद कर लेकर आई थी? जरा याद करो, वो चिप्स कितने महंगे थे। एक छोटे से पैकेट का दाम सौ रुपए था। तुम ऐसा करो, आलू के चिप्स बनाकर बेचना शुरू करो। मैं घर में खाली पड़ा रहता हूँ, मैं आलू के चिप्स के पैकेट बनाने में तुम्हारी मदद करूंगा। देखना एक दिन सब ठीक हो जाएगा।
कालू कौवे की बातें सुनकर टुनटुनी बहुत खुश हो जाती है। वो ढेर सारे आलू के चिप्स बनाती है और फिर दोनों पति पत्नी पैकेट में पैक करते हैं। अगले दिन टुनटुनी चिड़िया से लेकर बाजार जाती है।
भैया जी, ये आलू के चिप्स हैं, बहुत ही स्वादिष्ट हैं। जरा अपनी दुकान पर बेचकर तो देखिए।
अच्छा अच्छा, आलू के चिप्स लेकर आई हो, मैं इसे अपनी दुकान पर तो बेच दूंगा, लेकिन पहले ये तो बताओ मुझे क्या मुनाफा दोगी?
भैया जी, बाजार में पैकेट सौ रुपए का एक बिक रहा है, मैं आपको अस्सी रुपए का एक दूंगी।
बहुत बढ़िया, एक पैकेट पर मुझे तो बीस रुपए का फायदा हो रहा है। लाओ बहन लाओ, सारे चिप्स के पैकेट मुझे दे दो।
इस तरह से सारे आलू के चिप्स के पैकेट बिक जाते हैं। इस तरह टुनटुनी चिड़िया अपने बगीचे में आलू उगाती, फिर उनके चिप्स बनाकर उन्हें बाजार में बेचकर अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है।